तो आज हम बनाएंगे एकदम परफेक्ट तिल गुड़ के लड्डू। तो सर्दियाँ शुरू होते ही हमारे घरों में बहुत सारे तरह तरह के लड्डू बनने लगते हैं और उसमें से एक है तिल गुड़ के लड्डू, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती हैं और ये इतनी सॉफ्ट बनती है ना, जैसे आप इसे खाएंगे ना ये मुंह में जाते ही घुल जाएगी। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो चलिए बिना देर के हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो til ke laddu बनाने के लिए सबसे पहले गैस के ऊपर इस तरह से एक पैन या कढ़ाई रखेंगे और इसमें मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेढ़ कप सफ़ेद तिल। तो यहाँ पर आप कोई भी कप या कटोरी का माप कर सकते हैं और उसी से आपको आगे का भी माप करना है। अब इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे कंटिन्यू चलाते हुए तिल को भून लेना है। बस ध्यान देना है इसे आपको कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है ताकि जो तिल है ना तले से लगे ना। तिल को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये दो से तीन मिनट में अच्छे से भून जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इसे भून रही हूँ ना, इसका कलर हल्का हल्का चेंज होते जा रहा है और ये इस तरह से फूल भी रहा है, मतलब कि अपने साइज से डबल हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए तिल को हमने अच्छे से दो तीन मिनट के लिए भून लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब तिल अच्छे से भून जाता है ना, इसमें एक बढ़िया से एक शाइनिंग आ जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है और इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो बस हमें इतना ही तिल को भूनना है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे ना, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो सके। जब तिल जो है ना हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना, तब हम क्या करेंगे ना, इसमें से आधा कप के जितना तिल निकाल लेंगे और इसे निकालने के बाद इसे एक मिक्सर जार में डाल देंगे और इसे हम एक से दो बार चला लेंगे, मतलब कि हल्का सा दरदरा सा पीस लेंगे। तो ज़्यादा इसका फाइन पाउडर हमें नहीं बनाना है, बस इसी तरह से इसे हमें दरदरा सा पीस लेना है। तो चलिए अभी इसे हम साइड रख देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में गैस के ऊपर इस तरह से एक पैन या कढ़ाई रखेंगे और यहाँ पर मैं ले रही हूँ थ्री फोर्थ कप यानी कि तीन चौथाई कप गुड़। तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप तिल लिया था, तो उसी का आधा हमने यहाँ पर गुड़ लिया है। मतलब अगर आप एक कप तिल लेंगे ना तो उसका आधा आपको गुड़ लेना है। तो जिस कप या कटोरी से आप तिल का माप करेंगे उसी का आधा आपको गुड़ का माप भी करना है। तो देखिए गुड़ को हमने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ लिया है ताकि गुड़ को पिघलने में टाइम ना लगे, जल्दी से गुड़ पिघल जाए। अब इसमें हम एक चम्मच की जितना पानी डाल देंगे और इसे हम धीमी आंच पे पिघलने देंगे। तो पानी डालने से इसमें क्या होगा ना, जब आप लड्डू बनाएंगे ना तो वो हार्ड नहीं बनेगी, सॉफ्ट लड्डू बन के आपकी तैयार होगी। ध्यान देना है आपको इसे तेज़ आंच पे नहीं पकाना है। अगर आप तेज़ आंच पे इसे पकाएंगे ना तो गुड़ में हल्का सा कड़वापन आ जाएगा और जो आप तिल के लड्डू बनाएंगे ना तो वो अच्छा नहीं बन पाएगा और खाने में भी वो कड़वा कड़वा लगेगा। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान देना है। बस दो तीन बातों का आप ध्यान रखेंगे ना तो आपके तिल के जो लड्डू है ना एकदम परफेक्ट बनेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गुड़ इसमें अच्छे से पिघल गई है। तो अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हरी इलायची का पाउडर और एक छोटा चम्मच इसमें हम घी डाल देंगे। घी डालने से ना लड्डू में एक अच्छा सा मतलब बढ़िया सा शाइनिंग आ जाती है। जिस तरह से मार्केट में मिलती है ना til ke laddu और उसमें कितना बढ़िया शाइनिंग होता है, बस उसी तरह से आपके लड्डू में भी एकदम बढ़िया सी शाइनिंग आ जाएगी और इसकी टेस्ट भी बढ़ जाएगी।
अब इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम एक मिनट के लिए पका लेंगे, इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। तो लीजिए इसे हमने एक मिनट के लिए कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से पका लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें इस तरह से बबल्स भी आना चालू हो गया है। तो बस हमें इतना ही बार इसे पकाना है, इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। तो अब इसमें हम तिल ऐड कर देंगे। तो जो हमने तिल का पाउडर बनाया था ना, वो पहले इसमें ऐड करेंगे और उसके बाद ये बाकी का भी तिल ऐड कर देंगे। और तिल ऐड करने के बाद इसे हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो इसमें बहुत ही आसानी से ये मिक्स हो जाता है, ये देखें। और इस तरह से अच्छे से मिलाने के बाद जब ये इस तरह से ये बेंडिंग के फॉर्म में आ जाए, तब हम क्या करेंगे ना, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब इसे हम इसी तरह से आधे मिनट के लिए चलाते रहेंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो सके। मतलब कि ज़्यादा आपको यहाँ पर ठंडा नहीं करना है, बस इसे आपको हल्का सा ही ठंडा कर लेना है। तो चलिए अब इसका हम लड्डू बनाएंगे। तो गरम-गरम में ही ये लड्डू इसका परफेक्ट बनता है। तो इस तरह से एक चम्मच लेंगे जिससे कि लड्डू जो है ना एक समान बने और इस तरह से इसमें से पोषण लेंगे और इस तरह से इसे हम गोल गोल बनाते जाएंगे। ये देखें कितना बढ़िया से इसका लड्डू बन के तैयार हो रहा है, ये देखें। तो इसी तरह से सारे लड्डू बना के हम तैयार कर लेंगे। तो है ना कितना आसान तिल के लड्डू बनाना। तो बस इसी तरह से इसमें से थोड़ा थोड़ा पोषण लेते जाएंगे और इसका हम इस तरह से गोल गोल लड्डू बनाते जाएंगे। फ्रेंड्स आपको याद दिला दूं, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं, कौन सा सिटी से देख रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि आप मेरे वीडियो को कितना लाइक कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसका सारे लड्डू बना के तैयार कर लिए हैं और देखिए कितना परफेक्ट लड्डू बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स इस तिल गुड़ के लड्डू को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना ही बहुत आसान है। और जब आप इस तरीके से तिल गुड़ के लड्डू बनाएंगे ना तो आपकी भी लड्डू पहली बार में ही एकदम परफेक्ट बनेगी। एक मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, ये देखिए ये कितनी सॉफ्ट बनी है। जब आप इसे खाएंगे ना एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएगी। एकदम परफेक्ट लड्डू बन के तैयार हुई है। तो I hope कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.